नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो दोस्तों, कल गए थे हम नर्सरी, वहाँ से लेके आए हैं कुछ प्लांट। तो एक एक करके आपको सभी प्लांट दिखाएँगे, उनका नाम और उनका प्राइस भी बताएँगे कि हमें कौन सा प्लांट कितने में मिला है। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं ये सुंदर से कॉस्मोस के फूलों के साथ में। तो हम ये लेके आए हैं तीन कॉस्मोस के फ्लावरिंग प्लांट और ये एक प्लांट हमें मिला है दस रुपये का और ये हैं तीन प्लांट। और दोस्तों, इनमें दो कलर के फ्लावर आए हुए हैं, एक में ये येलो है और एक में ऑरेंज कलर है और ये लगे हुए हैं प्लास्टिक के पॉली बैग में। और दोस्तों, ये अगला प्लांट हमारा मिनी एक्जोरा है, इसमें ये एक फ्लावर का बंच आ रहा है और काफ़ी सुंदर प्लांट है ये। और दोस्तों, ये प्लांट भी एक प्लास्टिक के पॉली बैग में लगा हुआ है और ये मिला है हमें एट्टी रुपीज़ में। वैसे छोटा सा ही प्लांट है और बुशी प्लांट है। और इससे अगला प्लांट है हमारा, ये है पान की बेल। तो आप ये देखें, ये पान की बेल है और इसमें ये दो ब्रांच हैं, वैसे ज़्यादा बड़ी नहीं है और इसको तो आप चाहें तो कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये दिख रहे होंगे, ये जो रूट्स बन रही हैं तो यहाँ से कट करके और यहाँ से भी कट करके नोड एरिया के यहाँ से जहाँ से रूट्स बन रही हैं वहाँ से कट करके अगर आप लगा दोगे तो ईज़िली ही इसकी जो है कटिंग चल पड़ती है। और बहुत ही सुंदर ये वाइन होती है और हर शुभ काम में जो है पान के पत्तों का इस्तेमाल होता ही है और ये हमें एट्टी रुपीज़ में मिली है। और अगली है हमारी ये ब्लीडिंग हार्ट वाइन। तो दोस्तों, building heart bleeding heart vine का एक प्लांट है हमारे पास, वो रेड और वाइट है और इसमें आते हैं पर्पल फ्लावर, पर्पल और वाइट। और ये बहुत ही सुंदर वाइन होती है और छोटी सी ही वाइन है। और दोस्तों, ये वाइन हमें हंड्रेड रुपीज़ में मिली है। ये वाइन हमें लग रहा है कि हमें नर्सरी वालों ने ना थोड़ी सी महँगी दी है, क्योंकि ये वाइन सत्तर से अस्सी रुपये में या साठ सत्तर रुपये में ईज़िली ही मिल जाती है। और इस बार हम एक नई नर्सरी के ऊपर गए थे जहाँ से ये प्लांट लिए हैं, वरना हमेशा हम एक और नर्सरी है वहाँ से प्लांट लेके आते हैं। और दोस्तों, ये है हमारा स्टार फ्रूट का प्लांट। तो स्टार फ्रूट, ये फ्रूट का अच्छा प्लांट है वैसे तो ये, और इसमें पत्तियाँ भी बहुत अच्छे से आई हुई हैं। और दोस्तों, इसमें नई ग्रोथ भी चल रही है। और हमने लास्ट ईयर भी ये प्लांट लगाया था, लेकिन इस बार गर्मियों में हमारा जो है स्टार फ्रूट का प्लांट ख़राब हो गया, तो इसलिए हम ये एक और नया ले आए हैं। और दोस्तों, ये भी हमें मिला है एट्टी रुपीज़ में। और इसी के पास रखा हुआ है ये हमारा हाँ जो है फालसा प्लांट। तो फालसा प्लांट भी हमने लास्ट ईयर लगाया था, लेकिन वो भी गर्मी के कारण हमारा ख़राब हो गया। तो हम दूसरा ये फालसा प्लांट ले आए हैं और लास्ट ईयर जो है फालसे भी बहुत ज़्यादा आए थे हमारे पौधे में। और दोस्तों, अगला प्लांट ये हमारा एकेलीफा का प्लांट है, कॉपर पत्तियों वाला, और इसको आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। आप देखें यहाँ इसमें ये रूट्स निकल रही हैं, तो यहाँ से कट करके आप इसको लगा सकते हैं। और इसी के पास है, और एकेलीफा का प्लांट भी हमें एट्टी रुपीज़ में मिला है। बहुत सुंदर प्लांट होता है। और दोस्तों ये प्लांट है हाँ, बालसम का प्लांट। तो आप देखें एक ही ग्रो बैग में ये सात आठ प्लांट लगे हुए हैं, लेकिन ये ना थोड़ा सा इधर उधर गिर रहे हैं, शायद जहाँ से लेके आए हैं तो ये ज़मीन में लगे हुए थे, मतलब इनकी रूट्स ज़मीन में जा रही थी और अब इनको जैसे वहाँ से हटाया तो इनकी हालत थोड़ी सी ख़राब हो रही है। और ये छोटे छोटे तो नीचे की तरफ बिल्कुल ऐसे मरे से हो रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अब हम इनको रिपोर्ट कर देंगे तो शायद ये अच्छे से चल जाएंगे। और दोस्तों ये एक ही बालसम का जो बैग है, ये वाला ग्रो बैग, ये हमें मिला है दस रुपये में। और ये प्लांट हमें अच्छा लगा क्योंकि इसमें छः सात प्लांट है, इनको डिवाइड करके लगाएंगे तो छः सात गमले आसानी से ही फुल हो जाएंगे। और दोस्तों इन पौधों को हम अभी लगाएंगे क्योंकि अभी हमारे यहाँ बादल छाए हुए हैं और एक बार तो बारिश आके जा भी चुकी है और इस वक्त भी जो है हल्की फुल्की बूंदाबांदी आ रही है रुक रुक के। तो दोस्तों आपको ये हमारे प्लांट और इनके प्राइस कैसे लगे हैं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों हमें इस बार के प्लांट है ना थोड़े से महंगे लग रहे हैं क्योंकि हम दूसरी नर्सरी से लेके आए थे। जिस नर्सरी पे हम अक्सर जाते हैं उस नर्सरी से हम इस बार प्लांट लेके नहीं आए। तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि आपके वहाँ भी ये वाले प्लांट इसी रेट में मिलते हैं या थोड़े से सस्ते मिलते हैं, क्योंकि हमें ये प्लांट महंगे लग रहे हैं। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।